जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल cric11k में। और आज की वीडियो के अंदर दोस्तों बात करेंगे bahrain वर्सेस यहाँ पर saudi arbia के बीच में होने वाले गल्फ चैंपियनशिप टी ट्वेंटी के आज के दिन के मैच के बारे में, जो कि खेला जाएगा आज रात में ग्यारह बजे। तो आइए दोस्तों जानते हैं क्या कुछ रहेगी हमारी dream11 team. इन दोनों ही टीमों की तरफ से वे कौन से खिलाड़ी जो कि इस मैच में आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, आपको अपनी टीम में लेना चाहिए, क्योंकि बल्लेबाजी हो चाहे वो गेंदबाजी हो, आपको दोनों तरफ से पॉइंट देने की क्षमता रखते हो। हम दोस्तों बात करेंगे क्या कुछ रहेगी possible playing eleven, batting order क्या रहने वाली है, कौन सा बल्लेबाज कहां पर खेलेगा, कितने नंबर बल्लेबाजी करेगा, कितने ओवर की बॉलिंग कर सकता है, आखिर में बीस ओवर का मुकाबला है, ऐसे में कौन प्रॉपर तरीके से चार चार ओवर की पूरी बॉलिंग करके दे रहा है, इन सभी के बारे में। और साथ ही साथ दोनों ही टीमों के प्लेयर वाइज स्टेट्स, हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देके चलेंगे, जिसकी मदद से आप एक बेहतर से बेहतर टीम, बेहतर से बेहतर कॉम्बिनेशन बना पाओ और अच्छी खासी विनिंग कर पाओ। लेकिन उससे पहले मेरे भाई, अगर मेरे भाई अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया ना, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करना है। फाइनल टीम आपको यहीं पर देखने को मिलती है। आपको बता दूं इससे आपको फायदा क्या होगा। देखो तीस मिनट पहले आपको पता है कि लाइन अप होती है, ऑफिशियली बैटिंग ऑर्डर निकल के आती है। तो जो ऑफिशियली बैटिंग ऑर्डर निकल के आती है ना, उसको भी मैं यहाँ पर सेंड कर देता हूँ, जिससे कि आप देख पाओ कौन कहाँ पर बैटिंग करने वाला है। साथ ही साथ जो मेरी फाइनल टीम आती है, आपको यहाँ पर स्क्रीनशॉट की मदद से इस तरीके से हम सेंड कर देते हैं, भेज देते हैं अपने टेलीग्राम चैनल पर। तो अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया तो कैसे ज्वाइन करना है, सबसे पहले तो भाई साहब आप वीडियो को इस प्रकार से देख रहे होगे, आपको करना क्या है, टाइटल के ऑप्शन पर क्लिक करना है या फिर कमेंट सेक्शन के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आओगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, यहाँ पर आपको लिंक देखने को मिल जाएगा, या फिर कमेंट सेक्शन में भी आपको यहाँ पर लिंक देखने को मिल जाएगा। इस पर क्लिक करके ईजिली आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। फाइनल टीम आपको यहीं पर देखने को मिलेगी। और साथ ही साथ सबसे इंपॉर्टेंट चीज, अगर मेरे भाई वीडियो को लाइक करना ना करना वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, ताकि जब भी मैं ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आऊँ सबसे पहले आपको मिल जाए और सही तरीके से टीम बनाकर आप अच्छा खासा प्रॉफिट ले पाओ। अब देखो मेरे भाई बात कर लेते हैं अपने मैच के बारे में। अब देखो मेरे भाई बात कर लेते हैं अपने मैच के बारे में। पिच रिपोर्ट से हम लोग स्टार्ट करते हैं, वेन्यू को देखते हुए चलेंगे, आखिर में कौन से स्टेडियम पर ये मैच हो रहा है, कितना स्कोर बन सकता है इस स्टेडियम पर, उसके हिसाब से अपनी टीम बनाकर चलेंगे। कौन से बॉलर को सपोर्ट करती है पिच, क्या एक फास्ट बॉलर यहाँ पर अधिक विकेट निकालता है कि स्पिनर को सपोर्ट करती है पिच, किसको सपोर्ट करती है पिच, ये जान के चलेंगे। साथ ही साथ बैटिंग ऑर्डर को देखेंगे, रिसेंट फॉर्म को देखेंगे, आखिर में कौन कहाँ पर बल्लेबाजी कर रहा है, किसका फॉर्म अच्छा है, कौन बैटिंग से स्कोर कर रहा है, कौन बॉलिंग से विकेट निकाल रहा है। इसी के साथ साथ हर एक टीम का बॉलिंग इंफॉर्मेशन, कौन कितने ओवर की बॉलिंग कर रहा है, लास्ट के दो मुकाबले में कौन कितने ओवर की बॉलिंग किया है। और इसके साथ साथ आपको बता दूं हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देख के चलेंगे, जिसकी मदद से बिल्कुल क्लियर हो जाए कौन सा प्लेयर इस मैच में आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, किसको अपनी टीम में आपको लेना चाहिए या फिर किस खिलाड़ी को अपनी टीम से आप ड्रॉप करके चल सकते हो। लेकिन मेरे भाई वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखोगे, बहुत कुछ सीख जाओगे, किस तरीके से आपको टीम बनाकर चलना है, कौन से खिलाड़ी को लेना है या फिर कौन से खिलाड़ी को आप अपनी टीम से ड्रॉप कर सकते हो। अब दोस्तों बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट के बारे में। वेन्यू की हम बात कर लेते हैं, वेस्टर्न पार्क इंटरनेशनल का स्टेडियम रहेगा। बात करते हैं दोहा कतर में आपको मुकाबला देखने को मिलेगा। ये स्टेडियम वहीं पर आपको देखने को मिलता है। बैलेंस विकेट रहेगी। बैलेंस विकेट का मतलब क्या होता है आपको बता दूं, जहां बल्लेबाजी मतलब ठीक ठाक होती है लेकिन बॉलिंग से विकेट भी गिरता है। ओवरऑल बात करें एक सौ सैंतीस का एवरेज स्कोर है, आप मान के चलना एक सौ चालीस से लेकर ना एक 60 के बीच में आपको स्कोर देखने को मिल सकता है इस मैच में, ठीक है। हम बात करते हैं पेसर्स को अच्छी खासी सपोर्ट मिलती है इस पिच पे, आपको फास्ट बॉलर मैक्सिमम विकेट निकालते नजर आएंगे। लास्ट मुकाबले में मैक्सिमम फास्ट बॉलर ने ही विकेट निकाला था। और आपको बता दूं ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, देखो लास्ट के 5 मुकाबले खेले गए इसी स्टेडियम पर खेले गए थे और इसी स्टेडियम पर लास्ट के 5 मुकाबले में ना टी ट्वेंटी के ही मुकाबले थे, 45 विकेट गिरे, जहां पर फास्ट बॉलर ने निकाला 33 विकेट, स्पिनर ने निकाला 12 विकेट। तो ओवरऑल मेरे भाई फास्ट बॉलर का आंकड़ा दबदबा आपको अधिक देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पर फास्ट बॉलर मैक्सिमम विकेट निकालते नजर आएंगे। हम बात कर लेते हैं हेड टू हेड की। लास्ट के 5 मुकाबले खेले गए दोनों ही टीमों के बीच में, जहां पर बेरहम की टीम ने 3 मुकाबले जीते और यहाँ पर सऊदी अरबिया ने केवल 2 मुकाबले जीते हैं। तो थोड़ी सी मजबूत आपको यहाँ पर बेरहम की टीम देखने को मिलती है। ओवरऑल आप मान के चलना टक्कर का मुकाबला आपको देखने को मिलेगा। हम बात करते हैं बेरहम टीम की बैटिंग ऑर्डर को जानते हैं, आखिर में कौन सा बल्लेबाज कहां पर खेलता है, कितने नंबर बल्लेबाजी करता है, कितने ओवर की बॉलिंग कर सकता है, रिसेंट फॉर्म उसका क्या रहने वाला है, आखिरी के मुकाबले में कौन बैटिंग से स्कोर कर रहा था, कौन बॉलिंग से विकेट निकाला था, कौन बैटिंग बॉलिंग दोनों से हमें पॉइंट दे सकता है, इन सभी के बारे में जान के चलते हैं। हम बात करते हैं बेरहम की। यू टोर आपको ओपन करेंगे इमरान अली भट्ट के साथ में, फैज़ अहमद आएंगे नंबर 3 पर, हैदर अली भट्ट आएंगे नंबर 4 पर, उसके बाद से बी नसीर आएंगे, अहमद बी नसीर, उसके बाद से आई जावेद। इस तरीके से इनकी बैटिंग ऑर्डर रहेगी, आपने इनका बैटिंग ऑर्डर देख लेना है। अब देखो यहाँ से ना कौन कितने ओवर की बॉलिंग करता है ये भी देखेंगे, लेकिन जिनके नाम का ना मैंने यहाँ पर स्टार लगाया है वो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर है, बल्लेबाजी हो चाहे वो गेंदबाजी हो, आपको सब तरीके से अच्छा करता है आपको दिखेंगे, तो इन पर भी आप लोग ध्यान देना। देखो बैटिंग से कौन अच्छा स्कोर कर रहा है, तो यहाँ पर एक मैच में अच्छा स्कोर किया था यूतोर ने, लास्ट में 27 की पारी खेली, उससे पहले 9 की पारी, आई बट ने 20 की पारी खेली, फिर 4 की पारी खेली, उतना कुछ खास इन्होंने किया नहीं है। उसके बाद यहाँ पर देखो इमरान जावेद ने बैटिंग से अच्छा स्कोर किया है और बॉलिंग से उतना कुछ खास इन्होंने किया नहीं है। अगर इनके सही तरीके से बात की जाए इंपॉर्टेंट प्लेयर की, तो आप मान सकते हो हैदर अली बैट को, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाले हैं। उसके बाद से यहाँ से आई जावेद आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, उसके बाद से एम रिजवान भट्ट आपके लिए मस्ट पिक रहेंगे, एम जाकी आपके लिए अच्छे ऑप्शन रहेंगे, अली जावेद आपके लिए अच्छे ऑप्शन रहने वाले हैं। अब देखो इनकी टीम की तरफ से हम बात कर लेते हैं कौन कितने ओवर की बॉलिंग करता है, तो अली जाऊद सॉरी अली दाऊद आपको पूरे 4 ओवर की बॉलिंग करते हैं, एम रिजवान भट्ट पूरे 4 ओवर की बॉलिंग करते हैं, अब्दुल मजीद आपको पूरे 4 ओवर की बॉलिंग करते हैं। इनके ओवर कट गए थे लास्ट मैच में, उससे पहले ये लोग आपको आपस में बांटते नजर आएंगे, तो ये भी ध्यान देना। अब देखो इनसे ना 6 बॉलर बॉलिंग करते हैं, इनमें से आपस में ये लोग शेयर करते रहते हैं, लेकिन इन दोनों का ओवर नहीं करता है, आलू दा, सॉरी अली दाऊद दाऊद का और यहाँ पर एम रिजवान भट्ट का और एम मजीद का। इनके ओवर आपको करते हुए जनरली नहीं दिखेंगे, बट लास्ट मैच पूरा ओवर नहीं कंप्लीट हुआ था तो इनके ओवर आपको दिख रहे हैं, लेकिन मैक्सिमम आपको यही लोग बॉलिंग करते दिखेंगे। हाँ एक आध ओवर कट गया किसी का तो वो कट गया, लेकिन मैक्सिमम 6 बॉलर ही बॉलिंग करते आपको दिखेंगे। और लास्ट मैच जो यहाँ पर आपको दिख रहा है ना, 2 ओवर 2 ओवर 2 ओवर, तो कंप्लीट नहीं हुआ था, उससे पहले टीम जीत गई थी, तो ऐसे में इनको बॉलिंग जो कटा हुआ आपको दिख रहा है। लेकिन उससे पहले आप नोटिस करना कि भाई 4 ओवर की बॉलिंग ये भी किए थे, 4 ओवर की बॉलिंग ये भी किए थे और मजीद भी 4 ओवर की पूरी बॉलिंग किए थे, तो ये भी आपने ध्यान देना है। अगर आपने इनका हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देखना है, आप लोग यहाँ पर रिकॉर्ड देख सकते हो। कैसे देखना है मैं आपको बता दूं, यू टूर की बात करते हैं, टी ट्वेंटी में ग्यारह मैचेस खेला जहाँ पर दो सौ ग्यारह रन उन्नीस का एवरेज स्कोर रहेगा, उतना कुछ खास रहता नहीं है।
आई बर्ड की बात कर लेते हैं, इमरान आई बर्ड तेरह मैचेस खेला जहां पर एक सौ तिरासी रन, सोलह का एवरेज स्कोर, उतना कुछ खास रहेगा नहीं, ठीक है। एफ अहमद की बात कर लेते हैं, सत्ताईस मैच खेला है, केवल बारह का एवरेज है। एच बर्ड की बात कर लेते हैं, चौबीस का एवरेज है, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी रहेंगे, पांच मैच में बॉलिंग करते चार विकेट भी निकाले। तो इस तरीके से आपने क्या करना है, इनका हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देख लेना है ताकि आपको क्लियर हो जाए कि इसका क्या कुछ रिकॉर्ड है। और मैं हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी और आप लोग भी बोर हो जाओगे। हम बात कर लेते हैं saudi arbia की प्लेइंग इलेवन बैटिंग ऑर्डर को देख लेते हैं। अब बात कर लेते हैं saudi arbia की तरफ से बैटिंग ऑर्डर के बारे में। देखो फैसल खान आपको ओपन करेंगे अब्दुल वहीद के साथ में, नंबर तीन पर आएंगे कासिफ अब्बास, नंबर चार पर साद खान, अब्दुल मनान अली, एच शेख रहेंगे, एम वासी रहेंगे, ये कुछ खास रहेंगे नहीं, ठीक है। जेड अबुद्दीन आपको बैट प्लस बॉल दोनों से कंट्रीब्यूशन करेंगे। आतिकुर रहमान को विकेट अभी तक नहीं मिला है, जेड बर्ड कुछ खास करते नहीं है। इस आई अहमद की बात करते हैं, एक मैच में विकेट निकाला, दूसरे में फ्लॉप होकर चले गए। हम बात करते हैं इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर की, ध्यान रखिएगा जिनके नाम का अगर स्टार लगाया ना वो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर है, बैट प्लस बॉल दोनों से कंट्रीब्यूशन करते आपको नजर आएंगे, तो ध्यान रखना ये इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाले हैं, ठीक है। अब यहाँ से हम बात कर लेते हैं इनके नाम का क्या रिसेंट फॉर्म लिखा है। Faisal Khan last match zero zero पे आउट हो गए, उससे पहले सिक्सटी टू की पारी खेली। अब्दुल वहीद टीम के कप्तान है, लास्ट मैच छियालीस की पारी खेली, उससे पहले तीन पे आउट हो गए थे। कासिफ अब्बास दस का स्कोर किया, जीरो विकेट निकाले, बट पूरे चार ओवर की बॉलिंग कर गए थे, तो पार्ट टाइम गेंदबाजी कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद से साद खान उतना कुछ खास कर नहीं रहे, मतलब बारह और तेईस की पारी खेल रखी है। तो इस तरीके से आपने यहाँ पर इनका रिसेंट फॉर्म देख लेना है। अब इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर जो कि फैसल खान, अब्दुल वहीद, कासिफ अब्बास ये रहने वाले हैं। उसके बाद से एच शेख रहेंगे, जेड अब्दीन रहेंगे, उसके बाद से यहाँ पर आई अहमद को आप मान सकते हो, ठीक है। अब देखो इनकी टीम की तरफ से ना कौन कितने ओवर की बॉलिंग करता है, तो अतीक रहमान को पूरे तीन ओवर की बॉलिंग मिल रही है, आई अहमद को चार ओवर कभी दो ओवर की बॉलिंग मिल रही है, यून नजीब, नजीब खेले नहीं थे, जेड अब्दीन आपको पूरे चार ओवर की बॉलिंग करते हैं, एच शेख को एक ओवर की बॉलिंग मिली लास्ट, लास्ट मैच में, क्योंकि ये पूरे चार ओवर की बॉलिंग कर गए थे कासिफ अब्बास। लेकिन कासिफ अब्बास लगातार बॉलिंग करते नहीं है, ये आपको बॉलिंग करते दिखेंगे, पर पार्ट टाइम की बात कर लेते हैं। प्रॉपरली बात करें तो ये इनके पांच मेन बॉलर हैं जो कि बॉलिंग करते दिख सकते हैं ये ऊपर के, लेकिन इन लोग को पार्ट टाइम गेंदबाजी मिल जाती है, तो किसी के भी ओवर कटेंगे तो इन दोनों को बॉलिंग मिल जाएगी। और फैसल खान हमेशा आपको ना दो ओवर की बॉलिंग करते दिख सकते हैं, तो ये भी ध्यान देना, और इनको भी दो ओवर की बॉलिंग मिल सकती है और किसी के भी ओवर कर सकते हैं। कंफर्म है कि भाई देखो इनके ओवर ना कटे, जेड अबुद्दीन के ओवर नहीं कटेंगे, यहाँ पर अतीक रहमान के ओवर आपको नहीं करते हुए दिखेंगे, ठीक है। अब देखो इनके भी अगर आपको हर एक प्लेयर का प्लेयर स्टैट्स अगर रिकॉर्ड देखना है तो फैसल खान का आप देख सकते हो टी ट्वेंटी I में अठारह मैचेस खेला है, जहां पर चार सौ तिरालीस रन, सत्ताईस का एवरेज स्कोर है और आठ मैच में बॉलिंग करते चार विकेट निकाले। तो इस तरीके से बात करते हैं यहाँ पर अब्दुल वहीद की चौदह मैचेस खेला है, दो सौ चौदह रन, उन्नीस का एवरेज स्कोर और दो मैच में बॉलिंग करते केवल तीन विकेट निकाले, उतनी बॉलिंग कर नहीं रहे हैं। तो आप लोग यहीं पर इसी तरीके से आप लोग को हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देख लेना है। अगर मैं हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबी होगी और आप लोग बोर हो जाओगे। तो अभी के लिए मैंने ऑलरेडी आपको इंपॉर्टेंट प्लेयर बता दिए कौन कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेंगे, उनको अपनी टीम में आपको लेके चलना है। लेकिन अगर आपको रिकॉर्ड देखना है तो आप यहाँ पर रिकॉर्ड देख सकते हो। अब देखो मेरे भाई प्लेयर वाइज एनालिसिस का पार्ट खत्म हो चुका है। अब हम बात करते हैं अपने dream11 team की।
अब देखो टीम बनती है मेरी इस प्रकार से, जहां पर कैप्टनसी वीसी की हम बात कर लेते हैं। कैप्टनसी जेड अबिदीन को किया, नंबर आठ पे बल्लेबाजी आके अच्छी कर ले रहे हैं और दो दो विकेट निकाल के जा रहे हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। लास्ट के दो मुकाबले में तीन विकेट निकाल रखा है, अपनी टीम में कैप्टनसी कर रहा हूँ सेफ जाने के लिए। एफ खान को मैंने वीसी किया है, अदर कोई ऑप्शन ही नहीं है जब आप जो रिलायबल रहेगा, जो कि आपको कैप्टनसी वीसी करके चलना चाहिए। एफ खान एज ओपनिंग बल्लेबाजी प्लस दो ओवर की बॉलिंग कर रहे हैं, मैं वीसी इनको कर रहा हूँ। आप चाहो तो इनको कैप्टन और वीसी आप इनको कर सकते हो, ठीक है। हम बात करते हैं अदर वीसी की, तो आई जावेद आपको नंबर पाँच है बल्लेबाजी प्लस दो ओवर की बॉलिंग कर रहे हैं, आप इनको भी कर सकते हो, बल्लेबाजी अच्छी करते हैं और बॉलिंग से दो बार में विकेट मिल गया तो अच्छे ऑप्शन हो जाएंगे कैप्टनसी वीसी के लिए। तो अभी के लिए मेरे कप्तान जाते हैं जेड अबिदीन को, वीसी एफ खान को आप इनका रोटेशन कर सकते हो, कैप्टनसी वीसी का रिवर्स कर सकते हो। ये मेरी भाई डेमो टीम है, फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल पर, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपको दिया है, तो वहां से जाकर जरूर ज्वाइन कर लेना। फाइनल टीम आपको वहीं पर देखने को मिलने वाली है। ये मेरी सिर्फ एक डेमो टीम है। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो समझ में आई होगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को एक लाइक जरूर करना, चैनल पर पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको हमेशा मिलती रहे।